Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to smart C G update. दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट है, ठीक है। सरकारी I T I में जितने भी कैंडिडेट जो है प्रवेश लेना चाहते हैं बट जिन्होंने अभी तक प्रवेश नहीं लिया है या फिर यूँ कहें कि जिनको प्रवेश नहीं मिला है, उनके लिए बहुत ही बड़ी ये न्यूज़ है और इस न्यूज़ को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको फिर से एक मौका दिया गया है, ठीक है, एक लास्ट चांस दिया गया है एडमिशन के लिए। तो पूरी जानकारी आगे इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के आपके काम के वीडियोज़ रेगुलर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। बगल वाला जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करके उसको ऑल पर जरूर सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियोज़ अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं यहाँ पर पूरी जानकारी। तो दोस्तों, यहाँ पर दिया गया सत्र इक्कीस बाईस एवं इक्कीस से तेईस में शासकीय I T I में स्पोर्ट राउंड के माध्यम से ऑनलाइन प्रवेश हेतु कैलेंडर यहाँ पर जारी किया गया है। और ये जो है कैलेंडर कुछ इस तरह से है। सबसे पहला नंबर में आपको दिखाई दे रहा होगा कि आवेदकों द्वारा छत्तीसगढ़ पोर्टल में स्पॉट राउंड के माध्यम से किसी भी इच्छित संस्थान में प्राथमिकता क्रम में चयन हेतु रजिस्ट्रेशन करना। आवेदक रजिस्ट्रेशन करते समय पोर्टल पर उपलब्ध श्रेणीवार रिक्त सीटों के आधार पर सावधानीपूर्वक जानकारी भरें। आवेदकों द्वारा चॉइस लॉक करने के पश्चात किसी भी प्रकार का संशोधन संभव नहीं होगा। तो यहाँ पर सीधी सी बात यह कहा गया है कि अधिकतम अधिकतम दस जो है आप चॉइस कर सकते हैं और एक लास्ट मौका दिया गया है स्पॉट राउंड के माध्यम से जो है अपना इंस्टीट्यूट चुनने का। और अगर जिन भी रिक्त सीटों पर, यहाँ साफ साफ कहा गया है कि जो रिक्त सीटें हैं, ठीक है, यहाँ पर बताया गया है कि जो भी रिक्त सीटें हैं, जिन भी इंस्टीट्यूट्स में जो सीटें खाली रह गई हैं उन पर एडमिशन दिया जाएगा और उसका रजिस्ट्रेशन का डेट तीन से सात नवंबर रखा गया है। तो दोस्तों, आज सात नवंबर है, आज जो है लास्ट डेट है, ठीक है, अभी भी देर नहीं हुई है, सिर्फ कुछ आ, समय बस लगेगा आपको रजिस्ट्रेशन करने में। आप अपने मोबाइल के माध्यम से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो साइबर कैफ़े में जा कर के भी, यानी कंप्यूटर जो दुकानें होती हैं वहाँ पर भी एडमिशन करा सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर तीन से सात तारीख तक का समय दिया गया था, जिसमें से बाकी दिन निकल गया है, बट आज जो है सात तारीख है, आज लास्ट डेट है, आज भी आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और जो रजिस्ट्रेशन आप करेंगे उन्हीं को जो है यहाँ पर एडमिशन देने की प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। जो पहले से जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है उनको इसमें शामिल नहीं किया जाएगा, नया रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा, ठीक है। अब दोस्तों, उसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पर पॉइंट दिया गया है कि स्पोर्ट पर चिप्स द्वारा प्रथम स्पॉट राउंड यानी फर्स्ट राउंड में मेरिट सूची जारी की जाएगी और एस एम एस द्वारा जो है आवेदकों को एस एम एस भी भेजा जाएगा, सूचना भेजी जाएगी। लेकिन वो जो फर्स्ट राउंड है उसमें सिर्फ अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए ही लिस्ट निकाली जाएगी, ठीक है, उन्हीं को जो है रिक्त सीटों में पहले स्थान दिया जाएगा। अब बाद में जो है जो जनरल और ओ बी सी वाले हैं उनको उसके बाद मिलेगा मौका, ठीक है। तो अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए नौ नवंबर को लिस्ट निकलेगी और उनका जो एडमिशन होगा वो ग्यारह नवंबर को एडमिशन होगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अब फिर उसके बाद सेकेंड राउंड के लिए, द्वितीय स्पॉट राउंड के लिए आ, क्या किया जाएगा, जनरल और ओ बी सी को टाइम दिया जाएगा, ठीक है। सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग के जो कैंडिडेट होंगे उनकी मेरिट सूची जारी की जाएगी और एस एम एस द्वारा सूचित भी किया जाएगा, तो वो तेरह नवंबर को जारी किया जाएगा। और उसके बाद जो है जनरल और ओ बी सी की जो लिस्ट आए रहेगी उसमें एडमिशन के लिए पंद्रह नवंबर को उनको डेट दिया जाएगा, पंद्रह नवंबर को एडमिशन करा पाएंगे। इसके बाद दोस्तों उसके बाद आता है चिप्स द्वारा तृतीय स्पॉट राउंड। तो तृतीय स्पॉट राउंड के लिए मतलब कि तृतीय जो है लिस्ट निकाली जाएगी, जिसमें जनरल और ओ बी सी को फिर से आ, लिस्ट में उनका नाम रहेगा और उसके बाद सत्रह नवंबर को ये लिस्ट जारी होगी और अठारह नवंबर को उनको एडमिशन के लिए अवसर प्रदान किया जाएगा, वो अठारह नवंबर को एडमिशन ले सकते हैं। अब यहाँ नोट की जाने वाली बात ये दी गई है कि स्पॉट राउंड में प्रवेश के लिए केवल दिनांक तीन से सात के मध्य पंजीकृत आवेदकों पर विचार किया जाएगा, यानी जो जिन्होंने तीन से सात के बीच पंजीकरण किया है उन्हीं को टाइम दिया जाएगा। पूर्व में पंजीकृत आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। अगर कोई ये सोचता है कि मैंने पूर्व में आवेदन किया था या पंजीयन किया था तो उनको उनका पंजीयन निरस्त हो चुका है, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। जो तीन से सात के बीच जो रजिस्ट्रेशन करेंगे उन्हीं को मौका दिया जाएगा। तो आप लोग बिल्कुल रजिस्ट्रेशन जरूर करिए अगर आपको ये I T I में एडमिशन लेना है, ठीक है। अब बात आती है कि किस इंस्टीट्यूट में कौन कौन से सीट खाली हैं, तो आ, कुछ समय बाद एक और वीडियो आपके लिए अपलोड हो जाएगा, उस वीडियो को जरूर देखिएगा, उसमें रिक्त सीटों की जानकारी से रिलेटेड आपके लिए सूचना दी जाएगी, ठीक है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है टेलीग्राम चैनल, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट पी डी एफ अपलोड करता रहता हूँ, इंपॉर्टेंट सूचनाएँ वहाँ पर डालता रहता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल में आपको ये वाला जो पी डी एफ है, ये जो पी डी एफ है वो अवेलेबल करा दूंगा मैं, ठीक है। तो ये टाइम टेबल आप लोग देख लेंगे। और रिक्त सीटों की जानकारी के लिए बस थोड़ी देर में आप लोगों के लिए एक और वीडियो आ जाएगी, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। अगर आप लोग बाद में वीडियो को देख रहे हैं तभी आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रिक्त सीटों की जानकारी वाली वीडियो आप लोग देख पाएंगे। तो चलिए ठीक है, इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपकी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, Like जरूर कर दीजिएगा, Share जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।